मित्रों नमस्कार। आज हम बात करेंगे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और उसके सेवा कार्यों के बारे में। हम सब देख रहे हैं कि देश एक कठिन परिस्थिति से गुजर रहा है। देश में कोरोना की दूसरी लहर चल रही है। लोग परेशान हैं, पीड़ित हैं, असहाय महसूस कर रहे हैं। ऐसे समय में संघ एक बार फिर लोगों की उम्मीद बनकर के नजर आया। पिछले वर्ष कोरोना का जब देश में आगमन हुआ, कोरोना का कहर देश में आया, उस समय भी हमने देखा कि संघ और उसकी समविचारी संस्थाओं ने बड़े पैमाने पर सेवा कार्य चलाए, राहत कार्य चलाए। जब देश में इस समय कोरोना की दूसरी लहर है, विकराल है, लोग परेशान हैं, हलाकान हैं, तब फिर एक बार संघ ने, संघ के स्वयंसेवकों ने उन लोगों का हाथ थामा है, उनके मन में एक विश्वास, आत्मबल पैदा करने का एक प्रयास किया है। संघ ने देश भर में विभिन्न सेवा कार्यों का संचालन प्रारंभ कर दिया है। आज दिल्ली में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख श्री सुनील आंबेकर जी ने संघ कार्यों के बारे में एक विवरण दिया है। उसमें उन्होंने बताया कि देश के प्रमुख शहरों में 219 स्थानों पर स्वयंसेवकों द्वारा कोविड अस्पतालों में प्रशासन का सहयोग किया जा रहा है और 43 प्रमुख शहरों में कोविड सर्विस सेंटर शुरू कर दिए हैं। इसी तरह 2442 स्थानों पर टीकाकरण के काम को संघ के स्वयंसेवक गति दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि संघ ने इस कठिन समय में 12 प्रकार के आवश्यक कार्य प्रारंभ किए कि जो लोग संभावित रोगी हो सकते हैं या जिनमें बहुत मामूली कोरोना संक्रमण है, उनके लिए आइसोलेशन सेंटर संघ ने शुरू किए हैं। और जो पॉजिटिव मरीज हैं, जिनको ज़्यादा देखरेख की ज़रूरत है, उनके लिए संघ ने क्वारंटाइन सेंटर शुरू किए हैं, जहां वे डॉक्टर्स की मदद भी उपलब्ध करा रहे हैं, बाकी सुविधाएं भी दे रहे हैं। भोपाल, इंदौर, ग्वालियर में भी इस प्रकार के क्वारंटाइन सेंटर शुरू हुए हैं, आइसोलेशन सेंटर भी शुरू हुए हैं। और इसके साथ ही जो सरकार के स्तर पर कोविड सेंटर चल रहे हैं, अस्पताल हैं, कोविड अस्पताल हैं, उनमें भी डॉक्टर्स की, परिजनों की सब प्रकार से मदद करने का काम भी संघ के स्वयंसेवकों ने प्रारंभ किया है। जो परिजन हैं उनको भोजन पहुंचाने का काम संघ ने शुरू किया है। और जो किसी कारण से घर में अकेले हैं या एकल परिवार हैं और पूरे लोग कोविड से ग्रस्त हैं, भोजन बनाने में असमर्थ हैं, ऐसे लोगों को भी संघ के स्वयंसेवक भोजन उपलब्ध करा रहे हैं ताकि उनको भोजन के लिए चिंता नहीं करना पड़े। दवाएं उपलब्ध करा रहे हैं। इसके साथ ही बड़े स्तर पर रक्तदान का काम संघ के स्वयंसेवकों ने प्रारंभ किया है। प्लाज्मा डोनेशन का काम संघ के स्वयंसेवक कर रहे हैं।
इसके अलावा वो बताते हैं कि एंबुलेंस सेवा, काउंसलिंग, आयुर्वेदिक का, काढ़ा वितरण, यहाँ तक कि अंतिम संस्कार में भी कुछ लोगों को जिनके कोई नहीं है धनी दौरी, उनके मदद करने के लिए उनका विधि से अंतिम संस्कार हो, इसके लिए भी संघ के स्वयंसेवक सामने आए हैं। मैंने प्रत्यक्ष इसकी अनुभूति की है और कई लोगों को मैंने स्वयं संघ के माध्यम से सहायता पहुंचाई है। तो संघ समाज के सहयोग से सारा काम कर रहा है। इंदौर में एक बड़ा कोविड सेंटर संघ ने शुरू किया तो चर्चा सब और निकली कि संघ ने कोविड सेंटर शुरू किया है, संघ ने बड़ा कोविड सेंटर शुरू किया है। तब मालवा के जो प्रांत कारवां हैं उन्होंने इस पर एक बड़ा सुंदर वक्तव्य दिया, जारी किया प्रेस में। उन्होंने कहा कि ये संघ ने अपने बल पर नहीं किया, संघ तो सारा काम समाज को साथ में लेकर के करता है। तो ये जो कोविड सेंटर शुरू हुआ है ये समाज की ओर से शुरू हुआ है, संघ इसमें एक निमित्त मात्र है। तो ये संघ की भावना है जिसमें संघ सबको लेकर के मिल कर के काम चल रहा है, क्योंकि ये जो दुख की घड़ी है वो किसी व्यक्तिगत के ऊपर नहीं आई, किसी एक जन के पर नहीं आई, ये समूची मानवता के ऊपर है। इसलिए सबको एकजुट होकर के इस क्षेत्र में काम करना पड़ेगा। तो हम जब मिलकर लड़ेंगे तो इस कोरोना से ज़रूर जीतेंगे। इसलिए बार-बार इस संकल्प को दोहराने की आवश्यकता है, हम जीतेंगे, कोरोना हारेगा।